पृष्ठ संख्या एक सौ इक्यासी।
आओ मिलकर बचाएँ। अपनी बस्तियों को नंगी होने से, शहर की आबो हवा से बचाएँ उसे।
बचाएँ डूबने से पूरी की पूरी बस्ती को हड़िया में।
अपने चेहरे पर संथाल परगना की माटी का रंग, भाषा में झारखंडीपन।
ठंडी होती दिनचर्या में जीवन की गर्माहट, मन का हरापन, भोलापन दिल का, अखड़पन, जुझारूपन भी। पृष्ठ संख्या एक सौ बयासी।
भीतर की आग, धनुष की डोरी, तीर का नुकीलापन, कुल्हाड़ी की धार, जंगल की ताज़ा हवा, नदियों की निर्मलता।
पहाड़ों का मौन, गीतों की धुन, मिट्टी का सोंधापन, फ़सलों की लहलहाहट। नाचने के लिए खुला आँगन, गाने के लिए गीत, हंसने के लिए थोड़ी सी खिलखिलाहट, रोने के लिए मुट्ठी भर एकांत।
बच्चों के लिए मैदान, पशुओं के लिए हरी हरी घास, बूढ़ों के लिए पहाड़ों की शांति।
और इस अविश्वास भरे दौर में थोड़ा सा विश्वास, थोड़ी सी उम्मीद, थोड़े से सपने। आओ मिलकर बचाएँ कि इस दौर में भी बचाने को बहुत कुछ बचा है अब भी हमारे पास।
अभ्यास।
कविता के साथ।
एक, माटी का रंग प्रयोग करते हुए किस बात की ओर संकेत किया गया है?
दो, भाषा में झारखंडीपन से क्या अभिप्राय है?
तीन, दिल के भोलेपन के साथ साथ अक्खड़पन और जुझारूपन को भी बचाने की आवश्यकता पर क्यों बल दिया गया है?
चार, प्रस्तुत कविता आदिवासी समाज की किन बुराइयों की ओर संकेत करती है?
पाँच, इस दौर में भी बचाने को बहुत कुछ बचा है, ये से क्या आशय है?
छह, निम्नलिखित पंक्तियों के काव्य सौंदर्य को उद्घाटित कीजिए। क, ठंडी होती दिनचर्या में जीवन की गर्माहट।
ख, थोड़ा सा विश्वास, थोड़ी सी उम्मीद, थोड़े से सपने, आओ मिलकर बचाएँ।
सात, बस्तियों को शहर की किस आबोहवा से बचाने की आवश्यकता है?
कविता के आसपास।
एक, आप अपने शहर या बस्ती की किन चीज़ों को बचाना चाहेंगे?
दो, आदिवासी समाज की वर्तमान स्थिति पर टिप्पणी करें।
पृष्ठ संख्या एक सौ चौरासी, शब्द छवि, यानी जलवायु, यानी मिट्टी, यानी सुगंध, यानी आशा, अर्थात समय,
आबो हवा, माटी, सोंधापन, उम्मीद, दौर, अक्खड़पन,
यानी किसी बात को लेकर रुखाई से तन जाने का भाव, यानी जूझने या संघर्ष करने की प्रवृत्ति।
जुझारूपन।